19 नवंबर 2021 शुक्रवार को इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा। पंचांग के अनुसार इस दिन कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है। हिंदू धर्म में कार्तिक पूर्णिमा को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है और इसी तिथि को ये साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा। आपको बता दूं, हजारों सालों में पहली बार ये सदी का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण होगा और इसलिए ये चंद्र ग्रहण बहुत ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है ज्योतिष वैज्ञानिकों की तरफ से। और ऐसे में दोस्तों चंद्र ग्रहण के दौरान कुछ काम ऐसे हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए, वरना उनका बहुत ही अशुभ प्रभाव पड़ता है और आपकी जिंदगी में नकारात्मकताएं आ सकती हैं। तो आइए नजर डालते हैं कि क्या-क्या काम नहीं करने चाहिए और खास करके कुछ राशियां ऐसी हैं जिन्हें चंद्र ग्रहण के दौरान सावधान रहने की जरूरत है। चंद्र ग्रहण के बाद लगभग एक महीने तक इस राशि वाले लोग बाग सावधान रहें, वो भी लिस्ट में आपको बताऊंगा। इस बार ये चंद्र ग्रहण जो सबसे लंबे समय तक लगेगा ये भारत के अलावा भी कई देशों में देखा जाएगा। आपको बता दूं चंद्र ग्रहण एक बहुत ही महत्वपूर्ण खगोलीय घटना है। इसके प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव धरती पर भी देखे जाते हैं और इस कारण ग्रहण काल में कुछ सावधानियां अपनाना बेहतर होगा। सनातन महर्षियों के अनुसार ग्रहण काल को शेषनाग की हलचल माना जाता है, जिससे कि पृथ्वी प्रभावित होती है और पृथ्वीवासियों के लिए यह समय सतर्कता और संक्रमण का होता है। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार चंद्र ग्रहण का प्रभाव प्रत्येक जीव, जड़ और वस्तु पर पड़ता है। इस दौरान अत्यधिक शारीरिक मेहनत करने से भी बचने की सलाह दी जाती है, यानी कि चंद्र ग्रहण के दौरान आप कोई ज्यादा मेहनती काम ना करें। गहन मानसिक कार्यों से भी दूरी बनाए रखें। ग्रहण के दौरान अग्निकर्म व मशीनरी के प्रयोग को भी वर्जित माना जाता है। सनातन परंपरा के मुताबिक यज्ञ आदि को भी ग्रहण के दौरान निषेध माना जाता है। भजन कीर्तन जप के माध्यम से ईश्वर को याद किया जाता है। ग्रहण अमान्य होने पर भी इन बातों का पालन करना चाहिए। आपको बता दूं चंद्र ग्रहण के दौरान जल राशियों से दूर रहना चाहिए, यानी कि कुआं, तालाब, बावड़ी, नदी और समुद्र, इनके आसपास आप ग्रहण काल के दौरान बिल्कुल भी ना जाएं। जहां तक हो सके घर में भी जल को संग्रह करने से बचें। और इसीलिए आपको पता होगा दोस्तों की जब भी ग्रहण लगता है तब हमारे घर परिवारों में भी पानी को पूरा धो धुपा करके वापस सभी बर्तनों को नया भरा जाता है। मतलब पहले जो ग्रहण काल के दौरान जो पानी भरा होता है उसको खाली करके नया पानी भरा जाता है, या फिर पानी में तुलसी वगैरह का पत्ता डाल दिया जाता है। तो ऐसे में कुल मिलाकर के चंद्र ग्रहण के दौरान आप पानी से दूरी बनाए रखें। चंद्र ग्रहण जल तत्व की राशि वृश्चिक राशि में इस बार गठित होने जा रहा। यह चंद्रमा की नीच राशि है। मंगल ग्रह इस राशि के स्वामी है। वहीं मंगल पृथ्वी तत्व के कारक ग्रह भी है। और ऐसे में नीचस्थ चंद्रमा को ग्रहण लगना जल और पृथ्वी तत्वों में बड़ी हलचल का संकेत बनता है। और खास करके दोस्तों ग्रहण काल के दौरान गर्भवती माताओं बहनों को तो बिल्कुल भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि वो जो ग्रहण के दौरान चांद की रोशनी होती है वो गर्भवती माताओं बहनों के शरीर पर ऊपर नहीं पड़नी चाहिए, वरना उनके गर्भ में पल रहे शिशु के ऊपर भी नकारात्मक प्रभाव देखे जा सकते हैं। और जैसे ही ग्रहण समाप्त होता है घर के सभी परिवार के सदस्य नहा धो करके ईश्वर की आराधना करें, पूजा अर्चना करें। ग्रहण काल के दौरान आपको ना तो सोना चाहिए और ना ही भोजन करना चाहिए, क्योंकि ग्रहण के दौरान किया गया भोजन राक्षसों के पेट में चला जाता है, ऐसी पौराणिक मान्यताएं हैं। वहीं ग्रहण काल के दौरान जहां तक हो सके आपको घर पर ही रहना चाहिए, क्योंकि कई बार ग्रहण में अप्रभावित प्राकृतिक घटनाएं देखी जा सकती हैं, जैसे कि आंधी तूफान आना, भूकंप आना वगैरह वगैरह। इसलिए इन चीजों से भी आप सतर्क रहें और सावधान रहें।
वहीं ग्रहण के दौरान कुछ राशियों की मुसीबत बढ़ सकती है। इस बार ग्रहण के चलते किन किन राशियों को जरा सावधान रहने की जरूरत है। सबसे पहले बात करें मेष राशि वाले लोग चंद्र ग्रहण के समय वाहन न चलाएं। सफलता के लिए अधिक संघर्ष करना पड़ सकता है। चंद्र ग्रहण के दौरान भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करें। चंद्र ग्रहण के दौरान मंत्र जप करना शुभ रहता है। आप इस समय में ओम अम अनुमते नमः इस मंत्र का जाप करें। मेष राशि में कौन कौन से जातक आते हैं तो इनकी भी लिस्ट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों। मेष राशि में चू चे चो ला ली लू ले के नाम के जो पहला अक्षर शुरू होने वाले जातक हैं वो आते हैं और वो चंद्र ग्रहण के दौरान ये सावधानियां रखें। वहीं बात करें कर्क राशि की तो कर्क राशि में ही हु हे डा डी डू इस नाम के जो जातक हैं वो चंद्र ग्रहण के दौरान अपने स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का सामना कर सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। चंद्र ग्रहण के दौरान मन को शांत रखने का प्रयास करें और ओम शब्द का उच्चारण करने से आपका मन शांत रहेगा और ग्रहण काल के दौरान भगवान का ज्यादा से ज्यादा ध्यान करें। वहीं सिंह राशि वाले जातकों के लिए भी एक चेतावनी आ रही है, जिनके नाम का पहला अक्षर मैं मी में मो टा टी टू टे से शुरू होता है, वे जातक भी ग्रहण के दौरान अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। परिवार के सदस्यों का ख्याल रखें, उनके साथ समय व्यतीत करें। ग्रहण के दौरान भगवान का ज्यादा से ज्यादा ध्यान करने से आपको आर्थिक लाभ मिलेगा। वहीं तुला राशि के जातकों की बात करें, जिनके नाम का पहला अक्षर रा री रू रे र या ता तू ती से शुरू होता है, वे जातक ग्रहण काल के दौरान वाद विवाद से दूर रहें, यानी कि लड़ाई झगड़े में ना पड़े। आपको कार्य करने के लिए सफलता में ज्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, धन हानि भी हो सकती है और इसलिए ग्रहण काल के दुष्प्रभावों से बचने के लिए घर में साफ सफाई रखें, मां लक्ष्मी का ध्यान करें। और बात करें कुंभ राशि के जातकों की, जिनके नाम का पहला अक्षर गु गे गो या सा सी सी से शुरू होता है, तो ये जातक ग्रहण काल के दौरान विशेष सावधान रहें। इस समय आप भी लड़ाई झगड़े से दूर रहें, किसी भी बाहरी व्यक्ति पर भरोसा ना करें, परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। दाम्पत्य जीवन में भी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और इसीलिए आप ग्रहण के दुष्प्रभावों से बचने के लिए भगवान हनुमान जी का ध्यान करें, बजरंग बली का। तो ये राशियां हैं जो ग्रहण काल के दौरान ज्यादा प्रभावित हो सकती है। मैंने आपको पूरी लिस्ट बता दी, इन राशियों के लोग बाग जरूर सावधान रहें। वैसे दोस्तों नए साल 2022 का राशिफल आपकी राशि के लिए कैसा रहने वाला है, इसके लिए आप मुझे कमेंट करके आपके नाम का पहला अक्षर बताइए, ताकि मैं आपके संपूर्ण 2022 साल के राशिफल को आपके मोबाइल तक पहुंचा दूंगा DLS NEWS के वीडियोज के माध्यम से। वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।